नमस्ते friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम कुर्ती की cutting करना सीखेंगे। तो इस तरह से देखिए, मैंने कपड़े को चार तह में मोड़ करके रख लिया है और कपड़े को पहले हम ऊपर से बराबर कर लेंगे। जो कुर्ते की ful length होगी वो होगी बयालीस इंच। दो इंच कपड़ा मैंने मार्जिन के लिए रखा है, तो कपड़ा लेना है चवालीस इंच। तो इस तरह से फिर हम shoulder का निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच पर, मुड्ढों के लिए निशान लगाएंगे सात इंच पर, फिर एक निशान और लगाएंगे साढ़े सात इंच पर। अगर आपकी हाइट नॉर्मल है तो आप सात इंच पर ही निशान लगाइए, अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो आप आधा इंच एक्स्ट्रा रखें यहाँ पर लंबाई। तो ये मैंने साढ़े सात इंच पर लगाया है। अब हम एक निशान और लगाएंगे चाक के लिए ऊपर से इक्कीस इंच पर। ये ऊपर से लगाना है इक्कीस इंच पर। तो फ्रेंड्स, जो कपड़े की लंबाई है वो है चवालीस इंच और जो कुर्ता बनेगा वो बनेगा हमारा बयालीस इंच का। तो मैंने दो इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन के लिए। अब इस तरह से जो हमने निशान लगाए थे इस तरह से सीधी लाइन खींच लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर और नीचे की साइड यहाँ पर। तो इस तरह से पहली लाइन है chest के लिए, दूसरी kamar के लिए और नीचे की तीसरी लाइन जो खींची है वो है hips के लिए। अब हम ऊपर जो हमने ये मुड्ढों का निशान लगाया था सात इंच का, तो यहाँ पर भी हम लाइन खींच लेंगे। तो इस तरह से लाइन खींच लेंगे और लाइन खींच लेने के बाद अब हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो पहले chest का निशान लगाएंगे। तो देखिए जो chest है हमारी गोलाई वो है छत्तीस इंच, दो इंच मैंने loosing के लिए लिया है तो है अड़तीस इंच। तो अड़तीस इंच का हमें फोर्थ भाग लेना है। तो देखिए किस तरह से निकालना है, इस तरह से अड़तीस इंच तक इंच टेप को डबल करना है और फिर एक बार और डबल करना है। तो जो ये फोर्थ भाग निकलेगा इधर की साइड साढ़े नौ इंच, तो हमें साढ़े नौ इंच पर निशान लगा लेना है। ये इस तरह से आएगा। तो इस तरह से यहाँ पर हम साढ़े नौ इंच पर निशान लगाएंगे। अब kamar का निशान लगाएंगे। तो जो kamar है हमारी देखिए वो है चौंतीस इंच। तो चौंतीस इंच का भी हमें फोर्थ भाग लेना है, तो इसी तरह से निकालना है, तो वो होगा साढ़े आठ इंच। तो इस तरह से साढ़े आठ इंच पर निशान लगा लेंगे। हमने इसमें थोड़ा सा loosing भी रखा है, ज़्यादा टाइटली कुर्ता तो पहना नहीं जाता है, तो इसमें ही हमारी loosing भी है। अब इस तरह से hips जो हैं वो है चालीस इंच, तो चालीस इंच का फोर्थ भाग हुआ दस इंच। तो हम इस तरह से दस इंच पर निशान लगा लेंगे। अब इस तरह से लाइन खींच लेंगे, ये इस तरह से देखिए।
अब यहाँ पर आधा इंच पर ऐसे इस तरह से निशान लगाना है। ऐसे देखिए आधा इंच पर ऐसे गोलाई देनी है। तो इस तरह से यहाँ पर हमने निशान लगा लिया है। अब इस तरह से हम डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन के लिए निशान लगाएंगे कटिंग के लिए। यहाँ पर इस तरह से हम कटिंग करेंगे तो इस तरह से निशान लगा लेंगे डेढ़ इंच डेढ़ इंच पर। अब इस तरह से हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे मुड्ढों की साइड। अब इस तरह से हम गोलाई देंगे। इस तरह से देखिए ये होगा हमारे पीछे का पार्ट। अब आगे के लिए निशान लगाएंगे। इस तरह से हम अंदर की साइड को इस लाइन से ऐसे एक लाइन खींचेंगे आधा इंच पर। ऐसे देखिए गले की साइड को खींचना है, जिस साइड हम गला बनाते हैं इस साइड को ऐसे अंदर की साइड को आधा इंच पर लाइन खींचेंगे और फिर इस तरह से डेढ़ इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से गोलाई देंगे। तो ये यहाँ पर इस तरह से हमने गोलाई दे दी है। ये आगे का पार्ट है और ये पीछे का पार्ट बनेगा यहाँ से कटिंग होने के बाद। अब जो गला है, गले का निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से जो चौड़ाई होगी गले की वो होगी ढाई इंच। तो इस तरह ढाई इंच निशान लगा लेंगे। और जो गहराई होगी गले की, तो अभी हम पीछे के गले का कटिंग करेंगे तो ये होगी पाँच इंच। तो इस तरह से निशान लगाने के बाद ऐसे गोलाई दे देंगे। आगे के गले की कटिंग हम बाद में करेंगे। अब इस तरह से इसकी कटिंग कर देंगे। अब इस तरह से गले की कटिंग भी कर देंगे। अब इसमें से हम अंदर की साइड का जो पार्ट है उसको निकाल देंगे एक पार्ट को। अब हम आगे के पार्ट की कटिंग कर लेंगे। ऐसे देखिए
पहले हम इस तरह से कपड़े को बराबर कर लेंगे और फिर उसके बाद मुड्ढे की साइड से कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो इस तरह से बराबर करने के बाद मुड्ढों की साइड से कटिंग कर देंगे।
तो इस तरह से मुड्ढों की cutting karne के बाद अब हम इसका जो गला है उसकी cutting करेंगे, क्योंकि जो हमारा पीछे का गला था वो पाँच इंच का था, तो हम इसमें इस तरह से डेढ़ इंच नीचे की साइड को बढ़ा करके इस तरह से गोलाई देंगे और इस तरह से इसकी cutting कर लेंगे। जो आगे का गला है वो नॉर्मल हम साढ़े छः इंच का बनाते हैं। अब हम इस तरह से स्लीव्स की cutting करेंगे। तो इस तरह से कपड़े को हम पहले चार लेयर में रखेंगे। ये ऐसे देखिए, ऐसे डबल करेंगे और फिर एक बार और डबल करेंगे। और देखिए ये इस तरह से साढ़े आठ इंच इस तरह से है ये फोर्थ लेयर में जब हमने इसको किया। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी cutting कर देंगे। अब इस तरह से कपड़े को बराबर करने के बाद इस तरह से शेप देंगे, ऐसे देखिए। और फिर इस तरह से जो गोलाई रखेंगे आगे से वो रखेंगे पाँच इंच। अब इस तरह से लाइन खींच लेंगे और cutting कर देंगे। तो इस तरह से हमने फटाफट स्लीव्स की cutting कर ली है और यहाँ पर हम एक कट लगा देंगे। अब इस तरह से कपड़े को खोलना है और इस तरह से यहाँ पर आधा इंच की शेप देंगे और cutting कर देंगे, क्योंकि ये जो पार्ट है वो हमारा आगे की साइड आता है।
अब हम गले की पट्टी की cutting करेंगे पाइपिंग की। तो इस तरह से ये कपड़ा है गले का cutting किया हुआ और ये है मुड्ढे का cutting किया हुआ। अब इस तरह से डबल करके इसके ऊपर रखना है और बहुत ही आराम से गले की पट्टी की cutting कर लेंगे। इस तरह से देखिए, ये बहुत ही आसान तरीका है पट्टी cutting करने का, गले की जो पाइपिंग हम लगाते हैं उसका। अब इस तरह से ऐसे निशान लगा लेंगे और इस तरह से फिर एक इंच पर निशान लगा लेंगे और फिर इस तरह से cutting कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपने कुर्ते की cutting कर ली है। सिलाई करने के बाद हमारा जो कुर्ता है वो कुछ इस तरह का लगेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो फ्रेंड थैंक यू, बाय।